आज मैं ऐसी रेसिपी शेयर कर रही हूँ ना जिसे आप एक बार घर पे बना के खा लोगे ना तो यकीन मानो आप बाहर का सारा खाना भूल जाओगे। पिज़्ज़ा, नूडल, बर्गर सब खाना भूल जाओगे। जी हाँ, ये रेसिपी इतना टेस्टी है, इतना मतलब स्वादिष्ट है ना कि आप सब खाना भूल जाओगे। बहुत ही कम सामानों से बन के तैयार हो गई है। तो हेलो एवरीवन, मेरा नाम है एकता, आप देख रहे हैं Ekta's lazeez food, जिसमें आप लोग का बहुत बहुत स्वागत है। तो इस रेसिपी को मैंने कोई पिज़्ज़ा बेस या फिर बर्गर से नहीं बनाई है, एक नॉर्मल कुलचे से बनाया है। तो इस टेस्टी सी रेसिपी बनाने के लिए सबसे पहले मैंने एक चटनी बनाया जिसमें डाला फ्रेश धनिया के पत्ते, अदरक, दो तीन हरी मिर्च और पनीर। पनीर डालने के बाद मैंने डाला चीज़ का एक क्यूब, केचप दो चम्मच के करीब, जीरा पाउडर, काली मिर्च पाउडर और दो चम्मच नमक। इसके बाद मैंने इसे अच्छे से पीस लिया। साथ ही मैंने सरसों का तेल डाला था। यहाँ पे वैसे ऑलिव ऑयल का यूज होता है पर मेरे पास था नहीं अभी, सरसों का तेल यूज करा है और अच्छे से पीस लिया। पीसने के बाद ये चटनी देखिए तैयार हो गया। इसके बाद मैंने यहाँ पे शिमला टमाटर काट लिया है। शिमला टमाटर को गोल गोल शेप में काट लिया है मैंने और साथ ही प्याज भी काट लिया है। प्याज को भी मैंने गोल गोल शेप में ही काटा है। देखिए ये सभी को मैंने काट के तैयार कर लिया। अब मैंने लिया यहाँ पे कुलचा। आप कहोगे कि कुलचा का कौन बनाता है रेसिपी, तो ये कुलचा मेरे पास थे दो दिन से फ्रिज में रख, सबने खाने से मना कर दिया कि कुलचा ऐसे कौन खाता है, छोला बना दो या फिर मटर का चाट बना दो। तो मैंने कहा कोई बात नहीं, कुलचा से ही मैं ऐसी रेसिपी बनाऊंगी ना कि सब खाने पे मजबूर हो जाओगे। तो मैंने यही करा, कुलचा पे मैंने सबसे पहले जो चट जो चटनी बनाया था उसे चारों साइड से फैला दिया। इसके बाद मैंने जितने भी सब्जी काटे थे, प्याज, टमाटर, शिमला, वो सब डाला। इसके बाद मैंने पनीर का छोटा सा पीस कद्दूकस करके डाल दिया। फिर चीज़ का एक क्यूब कद्दूकस करके डाल दिया। इसके बाद वो दूसरे वाले कुलचे में भी थोड़ा सा चटनी लगा के उसे ऊपर से ढक दिया। ढकने के बाद एक तवा लिया, तवा पे थोड़ा सा मैंने यहाँ पे रिफाइंड ऑयल डाला और इसे कुलचे को डाल दिया। इसे दो से तीन मिनट पकाया बहुत ही धीमी आंच पे। इसके बाद पलटा दिया। पलटाने के बाद उस साइड पे मैंने चीज़ डाला, पनीर डाला और इसे भी दो मिनट पका लिया जब तक चीज़ मेल्ट ना हो जाए। देखिए चीज़ मेल्ट हो गई है, इस पे दिख रही है। तो मैंने एक प्लेट में इसे निकाल लिया। चाकू की सहायता से पिज़्ज़ा के शेप में इसे मैंने कट कर लिया। और यकीन मानिए घर में सभी लड़ने लगे कि मुझे चाहिए तो मुझे चाहिए, पर मेरे पास तो दो ही कुलचे बचे थे, दोनों का मैंने रेसिपी बना लिया। अब और कुलचा मैं लाती कहाँ से। मैंने कहा अगली बार मैं ये ट्राई करूँगी बनाने का, ट्राई क्या करूँगी मतलब बना दूँगी मैं। और मैंने सोचा जब भी मेरे को पिज़्ज़ा खाने का मन करेगा तो मैं यही बना के खाऊँगी, क्योंकि इतना टेस्ट, सच्ची में ये रेसिपी मुझे बहुत ही टेस्टी लगी, बहुत ही यमी लगी। और ये मैंने नई नई ट्राई करी थी, मैंने कहीं देखी नहीं थी, तो मुझे यकीन है आपको भी ये रेसिपी पसंद आएगी। I hope video पसंद आएगी तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें। आप भी ये नई रेसिपी एक बार ज़रूर ट्राई करें और मुझे ज़रूर बताइए। तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।